बैंगन की सब्जी तो आपने बहुत बार बनाए होंगे और बहुत बार खाए होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज हम बनाते हैं सरसों वाली बैंगन और अदौरी की सब्जी। तो जिसके लिए यहाँ हमने आधा केजी बैंगन लिया है। आप कोई भी बैंगन ले सकते हैं, छोटे वाले या बड़े वाले, दोनों से ही बहुत टेस्टी बनेगा। बैंगन को हमने अच्छे से धो लिया है। उसके बाद ये डंडल को काट कर हटा लेंगे। फिर इस तरीके से काट कर स्क्वायर शेप में या लंबाई में जैसा आप काटना चाहे उस तरीके से काट ले। और काट कर कभी भी बैंगन को पानी में डालिए ताकि बैंगन में जो भी कसैलापन है वो भी निकल जाए और बैंगन काला भी नहीं पड़ेगा। तो यहाँ देखिए सारे बैंगन को हमने काट लिया है और काट कर हम इसे पानी में डाला है। और उसके बाद हम 10 से 15 मिनट इस बैंगन को पानी में ही छोड़ेंगे ताकि बैंगन काला नहीं पड़ेगा और अच्छे से इसका कसैलापन भी निकल जाएगा। और यहाँ देखिए फ्रेंड, सारे बैंगन को हमने एक ही शेप में काटा है। तो इसी तरीके से जो भी शेप आप काटे एक ही शेप में काटे, अच्छा दिखेगा सब्जी और खाने में भी टेस्टी लगेगा। और यहाँ देखिए इसे पानी में इसी तरीके से डुबो कर छोड़ देते हैं। और तब तक यहाँ देखिए ये अदौरी है, ये उड़द दाल की बड़ी है, इसे बड़ी भी बोलते हैं, अदौरी भी बोलते हैं। देखिए इसे हम ले लेते हैं। आप कोई भी चना दाल की बड़ी हो या कोई भी बड़ी डालकर बनाए, बहुत अच्छा लगेगा ये सरसों वाली बैंगन। और चलिए मसाला बनाते हैं। तो मसाला में पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां लेंगे और दो से ढाई चम्मच हम पीले वाले सरसों लेंगे। यहाँ हम आधा किलो बैंगन का क्वांटिटी के हिसाब से मसाला बता रहे हैं। और यहाँ देखिए मसाला को पीस लिए हैं और उसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च। तीखा आप जितना पसंद करते हैं उस हिसाब से डालें। और मसाले को इसे हम मिक्स कर देते हैं और साइड में रख देते हैं। तब तक कढ़ाई गरम करते हैं और कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें ये अदौरी या बड़ी जो भी बोलिए इसे डाल देते हैं और डालकर मीडियम फ्लेम पर हम इसे भुनेंगे। फ्लेम को हाई या नो लो नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम पर भुनिए, तब अदौरी अच्छे से भुनेगा। और लगभग एक से दो मिनट में ही देखिएगा अदौरी का कलर कितना अच्छा चेंज हो जाएगा। और यहाँ देखिए कलर कितना अच्छा आ गया है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। ज़्यादा भूनेंगे नहीं, नहीं तो ये अच्छा से पकेगा नहीं। और उसके बाद सेम कढ़ाई में फिर दो से तीन चम्मच तेल डालते हैं और जो बैंगन हमने काट कर रखा है उसे पहले छान कर रख देंगे और फिर हम इसे फ्राई करते हैं। और बैंगन को कभी भी एकदम हाई फ्लेम पर फ्राई करें, लो या मीडियम पर नहीं, बिल्कुल हाई फ्लेम पर फ्राई करें तो अच्छा फ्राई होगा। और बैंगन को ज़्यादा गलाना नहीं है, बस थोड़ा सा फ्राई कर दे ताकि जो भी बैंगन में ये कच्चापन रहेगा वो सब निकल जाए। लगभग तीन से चार मिनट में ही देखिएगा बैंगन कितना अच्छा भुन चुका है। चलिए तो बैंगन को भी हम निकाल लेते हैं।
और यहाँ देखिए बैंगन भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो इसे निकालने के बाद सेम कढ़ाई में हम तीन से चार चम्मच तेल लेते हैं और बैंगन सरसों तेल में बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगा। और उसके बाद आधा छोटी चम्मच सरसों डाल देंगे। अब जब सरसों चटक जाए तब फिर हम इसमें जो मसाला हमने पीस कर तैयार कर लिया है उस मसाले को हम इसमें डाल देते हैं। और उसके बाद आधा कप जितना हम इसमें पानी डाल देंगे। और यहाँ देखिए एक बार मिक्स करने के बाद हम इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं। और उसके बाद हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर को इसमें डालेंगे। टमाटर डालकर देखिएगा बहुत टेस्टी लगता है ये बैंगन की सब्ज़ी। और उसके बाद हम अच्छे से भुनेंगे। तो इस तरीके से एक बार और मिक्स कर देते हैं। और उसके बाद जितना भी नमक हमको डालना है स्वाद के हिसाब से नमक हम इसी टाइम में डाल देंगे, ताकि टमाटर भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और नमक के डालने के बाद एक बार मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद हम इसे ढकते हुए लगभग पाँच से सात मिनट तक भुनेंगे। और फ्लेम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसाला जब भुनेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ मिक्स करने के बाद हम इसे ढक देते हैं और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। और देखिए मसाला कितना अच्छा भुन रहा है। तो इसी तरीके से बीच में चलाते हुए और ढकते हुए लगभग पाँच से सात मिनट तक मसाला भुनने में लग जाएगा। आप देखिएगा मसाला जब भुन जाएगा तो पूरा तेल अलग सेपरेट हो जाएगा और मसाले का कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो चलिए एक बार और ढक देते हैं। और उसके बाद ये देखिए फ्रेंड, मसाला में से तेल कितना अच्छा सेपरेट होने लगा है। तो एक बार और हम मिक्स कर देते हैं और दो से तीन मिनट और भूनते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, मसाला भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है और तेल कितना अच्छा सेपरेट हो गया है और कलर भी कितना अच्छा आ गया है। तो अब मसाला को ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए एक मिनट के लिए और हम इसे मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कलर कितना ज़बरदस्त आया है। तो इस रेसिपी को आप एक बार बनाइए, दूसरा तरीके से आप बैंगन बनाते होइएगा तो सारा तरीका आप भूल जाएंगे। अगर नॉनवेज खाने वाले हैं तो पूरा मछली का टेस्ट ये देने वाला है ये बैंगन की सब्ज़ी। और जब मसाला भुन जाए तो फिर बैंगन को जो हमने फ्राई किया था उस बैंगन को हम इसमें डाल देते हैं और इसे भूनते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक और हम मसाले को भून लेंगे। और देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है। कलर देख के ही आपको लग जाएगा कि कितना टेस्टी बना होगा। तो मेरे इस तरीके से एक बार बैंगन ज़रूर बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। और यहाँ ढकते हुए भुनते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गया है और बैंगन भी देखिए पूरा कितना अच्छा सॉफ्ट हो गया है और मसाला तो भुन ही चुका है। तो बस दो से तीन मिनट के लिए और हम इसे मिक्स कर लेते हैं।
और इस सब्ज़ी को आप रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए या पराठे के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। आप यहाँ पे टमाटर नहीं डालना चाहते हैं तो इस बैंगन में आप खटाई भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। और यहाँ पर जो हमने बड़ी या दौरी को जो हमने फ्राई करके रखा है उसे भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे मिक्स करके लगभग एक मिनट के लिए मिक्स करेंगे ताकि अदौरी में भी मसाले का फ्लेवर चला जाए। और ज़्यादा इसे नहीं भुनेंगे, नहीं तो ये बड़ी बहुत सॉफ्ट होता है, ये टूटने लगेगा। और यहाँ देखिए लगभग दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है और उसके बाद जितना भी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। और पानी आप जितना भी ग्रेवी बनाना चाहते हैं उससे बस थोड़ा सा ही ज़्यादा पानी डालेंगे, क्योंकि बैंगन तो हमारा पक ही गया है और बस बड़ी को पकने में जितना देर लगेगा बस उतना ही हिसाब से पानी आप डालें। और यहाँ देखिए मुझे ये ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं चाहिए, थोड़ा सा लटपटी सब्ज़ी चाहिए, तो हम पानी इतना ही डालेंगे और इस तरीके से सारे बड़ी को और बैंगन को डुबो कर ढक देंगे। और ढकते हुए पाँच मिनट तक इसे एकदम लो फ्लेम पर पकने देंगे और बीच में एक बार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और देख बीच बीच में चेक करते रहेंगे कि बड़ी हमारा अच्छे से पका है या नहीं। तो देखिए यहाँ मैं बड़ी को दिखा रही हूँ कि ये पका है कि नहीं। तो इस तरीके से कोई भी चम्मच हो या हाथ से इस तरीके से दबा कर देखेंगे। और ये देखिए बड़ी कितना अच्छा सॉफ्ट हो गया है और फूल भी गया है और कितना अच्छा पक भी गया है। तो बस अब ज़्यादा हम बैंगन को नहीं पकाएंगे और बैंगन तो हमारा पका ही हुआ है। तो बस हम इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता और थोड़ा सा कसूरी मेथी डालकर इसे मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद ढक देंगे और ढकने के बाद तब हम इसे दिखाते हैं दो चार मिनट के बाद कि कितना अच्छा बना है। तो ये देखिए फ्रेंड, सब्जी कितना अच्छा बना है और देखने में भी कितना अच्छा दिख रहा है। तो इस तरीके से इस बार रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप बैंगन किस तरीके से बनाते हैं। अगर इस तरीके से नहीं बनाते हैं तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। अब चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, बैंगन कितना अच्छा बना है और कितना अच्छा ग्रेवी भी लटपटी सी दिख रही है। तो चलिए देखिए इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी बैंगन और अदौरी की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो कैसा लगा ये रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आप ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड, इस रेसिपी को आप रोटी हो, चावल हो या चपाती हो या चा या पराठे हो या पूरी हो, किसी के भी साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी बनेगा। तो फ्रेंड, मुझे पता है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।